स्टूडेंट, इससे पहले हमने Coulomb's Law की स्टडी की थी और आज हम कुछ एप्लीकेशन करा रहे हैं Coulomb's Law के ऊपर। तो देखिए, मैं एक बार Coulomb's Law के स्टेट में लिख देता हूँ। जब force between two charge particle placed at a separation R, particle rest में रखे हुए हैं, तो force between charge particle F is equal to a constant one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटे आर स्क्वायर। ये one upon four pi epsilon naught एक कांस्टेंट मल्टीप्लायर है, एस ए होल याद रखेंगे आप इसे, और इसकी वैल्यू जो है nine into ten to power nine newton metre square upon coulomb square होती है। ठीक है स्टूडेंट, तो आप इस पर देखिए कुछ एप्लीकेशन हम ले रहे हैं, जिसमें आपका पहला एप्लीकेशन है example, calculate minimum force between two charge particles placed at a separation of one millimetre. Student देखिए, जैसा कि आपसे पूछा गया यहाँ पे minimum force between two charge particles, तो यहाँ पे देखिए charge पार्टिकल की वैल्यू नहीं दे रखी है, लेकिन मिनिमम force निकालना है। तो ये आपको खुद डिसाइड करना है कि corresponds to minimum force what should be the value of charges on the particle. तो देखिए, जैसा कि आप जानते हैं, जो charge पार्टिकल पे कम से कम जो वैल्यू हो सकती है charge की, वो एक इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन के बराबर होगी, और एक पार्टिकल पे जो charge होगा वो एक इलेक्ट्रॉन के बराबर मैंने दोनों पे रख दिया, इससे कम charge होगा नहीं, तो force भी इनके बीच में मिनिमम आएगा निकल के। तो हमने क्या किया, दोनों charge पार्टिकल को ई और ई ले लिया, जिसमें 1.6 टेन रेज़ टू पावर माइनस nineteen Coulomb हो गया। ठीक, अब ये जो वैल्यू है आपको 1 मिलीमीटर दिया हुआ है। ठीक, ओके, बस Coulomb's Law लगाइए ना, using the relation F is equal to nine into ten raise to power nine into Q one Q two, जिसमें आपको क्यू वन क्यू टू को दोनों को ई के बराबर रखना है, तो put this value nine into ten raise to power nine E square divide by R square. Here you put the value 1.6 यहाँ रख दीजिए, ten raise to power minus nineteen coulomb, okay, divide by ten raise to minus six, sorry ten minus three का होल स्क्वायर, ओके। और जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये करीब करीब आपका अप्रोक्सीमेटली आएगा 23 into ten raise to power minus twenty three newton. ठीक है, this value is quite small. तो ये जो है किन्हीं दो charge पार्टिकल के बीच में force आगे निकल के जो लीस्ट वैल्यू का है, ओके। इसमें देखिए अगले समय अब हम force निकालेंगे किसी एक पार्टिकल पे ड्यू टू मैनी पार्टिकल्स के। तो इसमें देखिए क्या करना है हमें, एक charge पार्टिकल हमने क्यू लिया और कई सारे charge पार्टिकल हैं, क्यू वन है, क्यू टू है एंड क्यू थ्री है, क्यू एन है। इन सभी की वजह से हमें इस क्यू पे force निकालना है। ये डिस्टेंसेस हमें दे रखी होंगी, जैसे इसके बीच में दे रखा है, ये वाली डिस्टेंस दे रखी होगी और इनका ओरिएंटेशन दे रखा होगा कि कितने एंगल पे है ये। ठीक, अब सपोज करिए यस कि अब हमें force निकालना है इस और इसके बीच में, ठीक है। तो जब आप force Q1 और Q के बीच में निकालें तो फॉरगेट रेस्ट, बाकी को भूल जाइए। अब ये क्योंकि दोनों सेम साइन के तो रिपल्सन होगा, इसको ऐसे लगा दीजिए, F1 आ गया, F1 हम Coulomb's Law से निकाल लेंगे। इसी तरीके से फिर हम Q2 की वजह से इस पर निकालेंगे, ये इसके अवे हो जाएगा, ये F2 आ गया, इसकी डायरेक्शन इधर होगी, ठीक। And similarly D two Q N की वजह से निकाल ली, एफ एन हो गया। ऐसे तमाम सारे जो charge पार्टिकल उनकी वजह से इस क्यू पे force निकालेंगे Coulomb's Law से। और फिर रिजल्टेंट force निकालने के लिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, वेक्टर सम कर देंगे सभी का। तो resultant force on Q, vector sum of all the forces, that is F is equal to F one plus F two plus plus so on F N, ठीक है स्टूडेंट्स। तो वो सीधा है, this actually the vector sum of all the forces exerted by the each particles, ठीक है। अब देखिए एक छोटा सा example ले रहा हूं जिसमें देखिए three charge particles each of magnitude Q are placed at the vertices of an equilateral triangle of side A. Find force on any one due to the other particles. तो इस सिस्टम में स्टूडेंट देखिए तीन पार्टिकल हैं और तीन पार्टिकल्स में किसी एक पर बाकी दो से force निकालना है। तो जैसे देखिए ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल मैंने लिया, तीन पार्टिकल मैंने यहाँ रख दिए, एक क्यू, क्यू और क्यू, ईच साइड ए के बराबर है और ये जैसा कि आप जानते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो 60 डिग्री होगा, each angle will be 60 degree, okay. अब देखिए यहां पे मैं अगर इस पार्टिकल पे बाकी दो कैसे निकालूंगा तो मुझे क्या करना है, इसकी वजह से पहले मैं इधर निकालूंगा, इसे भूल जाऊंगा मैं, ये force एफ आ गया और इस एफ की वैल्यू Coulomb's Law से निकाल लेंगे तो ये निकल के आएगी F is equal to one upon four pi epsilon Q Q divided by A square, ठीक है। अब बचा ये वाला पार्टिकल, ये पार्टिकल भी इस पर लगाएगा force और ये charge की वैल्यू इन दोनों की और डिस्टेंस सेम है तो force भी उतना ही आएगा मैग्नीट्यूड में एफ जितना ये था, ठीक। अब ये एंगल 60 है तो स्टूडेंट ये भी 60 होने वाला है, ओके। बस आपको इस पर रिजल्टेंट force निकालना है इस और इसका, लेकिन ये दोनों जो force हैं ये एक तरफ तो है नहीं, इनके बीच का एंगल 60 है, तो आपको रिजल्टेंट निकालने के लिए बिल्कुल ऐसे यूज करना है जैसे कि वेक्टर है ये, तो क्योंकि force है वेक्टर क्वांटिटी, तो रिजल्टेंट force हम निकालेंगे स्टूडेंट तो इस तरह से निकालेंगे, resultant force F R is equal to under root A square, जिसमें ए की वैल्यू दोनों बार है, बी भी इतना ही है, B square plus two A B cos sixty, ठीक, और जैसा कि आपको पता है कॉस सिक्सटी होता है स्टूडेंट हाफ। अब इसको आप यहाँ मल्टीप्लाई करिए और एफ स्क्वायर एफ स्क्वायर ये भी एफ स्क्वायर हो जाएगा, तो रूट थ्री एफ आ जाएगा। ठीक है, और जैसा कि आपको पता है एफ की वैल्यू यहाँ से उठा के रख दीजिए यहाँ पे और आपका रिक्वायर्ड रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, नेक्स्ट example हमारा जिसमें divide a charge Q into two such parts so that force between them is maximum for any separation. हमें यहाँ पे क्या करना है, charge Q को दो पार्ट में तोड़ना है और किसी सेपरेशन पर रखने पर उनके बीच का force मैक्सिमम आए। तो इसके लिए देखिए स्टूडेंट हमने क्या किया, Q को दो हिस्सों में आप तोड़ दी। मान लीजिए एक हिस्सा स्मॉल q तो दूसरा हो जाएगा Q minus small q। ठीक है, और इनके बीच का सेपरेशन हमने मान लिया स्टूडेंट कितना, R के बराबर। ये कोई भी वेरिएबल हो सकता है, मतलब कोई भी वैल्यू हो सकती है, but it remains fix now, the only variable is small q। तो Coulomb's Law लगाएंगे, force between the particles, force between the charges, Coulomb's law से हमने कर दिया F is equal to a constant Q पहला charge ये ले लिया हमने, दूसरा charge ये ले लिया। ठीक है बेटा, Q minus Q divided by R square. ठीक, और ये वैल्यू निकल के आ गई one upon four pi epsilon naught, इस Q को अंदर ले जाइए, Q Q minus Q square divide by R square. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे जो force है ये F is a function of small q जो वेरिएबल है। अब ये F maximum हो तो इसकी कंडीशन क्या है, F to be maximum, जैसा आप इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं मैक्सिमम मिनिमम निकालने का तरीका, D F over D Q is equal to zero. F को डिफ्रेंशिएट करेंगे, Q के रेस्पेक्ट में जीरो रख देंगे, तो हमने देखिए ये कर दिया, और D of this one upon four pi epsilon naught Q Q minus Q square over R square is equal to zero रखेंगे ये। ठीक, ओके। देखिए ये जो वैल्यू है यहाँ पे ये कांस्टेंट है सारा, ये भी कांस्टेंट, तो यहाँ जाके जीरो हो जाएगा ये। तो केवल हमें डिफ्रेंशिएट किसे करना है, इसको करना है। इसमें देखिए Q variable है तो इसका डिफ्रेंशिएट हो गया हमारा कैपिटल Q, और इस Q square का टू क्यू बराबर zero, this gives you Q is equal to Q by two. Okay, तो स्टूडेंट जब देखिए ये स्मॉल q की वैल्यू Q by two होगी और ये भी इतना हो जाएगा फिर Q minus Q that is Q by two. तो जब दोनों पार्टिकल बराबर वैल्यू के हो जाएंगे तो इनके बीच में force मैक्सिमम होगा। That means अगर ये वाला पार्ट देखिए ऐसे हो जाए, यहाँ से देखिए मैंने क्या किया, क्यू बाई टू इसे कर दिया और क्यू बाई टू इसे कर दिया, तो इनके बीच का जो मैक्सिमम force आया निकल के बेटा वो आगे निकल के कितना, one upon four pi epsilon naught Q by two into Q by two divide by R square. This is the maximum value of force between this. Okay, तो इसको बेटा याद रखिए, एक बार आप इसको कर लें उसके बाद रटने का है, समझ रहे हैं। नेक्स्ट example देखिए आपका है, two small charge balls each with a charge Q are attached to two strings each of length L and suspended to a common point. The entire setup is placed in a satellite. Find force between balls. Mass of each one is m. Okay? तो अब देखिए इसमें हमें क्या करना है, देखिए क्योंकि इसमें दो charge बॉल हैं और एक कॉमन पॉइंट से लटका दी गई दो स्ट्रिंग से, तो अगर ये ग्राउंड पर होता सिस्टम तो कुछ ऐसे हो जाता, ग्राउंड मीन्स अर्थ सरफेस पे होता तो ये सिस्टम इस तरह से होता, क्योंकि ग्रेविटेशनल force नीचे काम करता है, जो इनका वेट हो जाएगा, इसका वेट हो जाएगा, और इलेक्ट्रोस्टैटिक force रिपल्सन का इन पे अवे हो जाता है ऐसे करके, ये सर्टेन वैल्यू एंगल की इनके बीच में आ जाती है। लेकिन जब इस पूरे सेटअप को आप सैटेलाइट में रखेंगे तो सैटेलाइट में होगी वेटलेसनेस, वेटलेसनेस की वजह से क्या होगा, ये दो, ये वेट तो खत्म, ये जो है केवल रिपल्सन रहेगा और इसकी वजह से स्ट्रिंग स्ट्रेट हो जाएंगी, कुछ इस तरह से हो जाएगा, देखिए नज़ारा। तो this will be the situation, यहाँ से एक डोरी हो जाएगी और दूसरी वाली जो डोरी है वो ऐसे हो जाएगी, और charge पार्टिकल एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, ठीक है, और इनके बीच का एंगल हो जाएगा स्टूडेंट 180। अब ये और ये दोनों इसके बीच का सेपरेशन हो गया 12। बस आपको force निकालना है, तो using Coulomb's law this is one upon four pi epsilon naught, एक constant multiplier, and then Q Q divide by two L का होल स्क्वायर। बहुत ही सिंपल solution है, बट आपको ये समझना है कि सैटेलाइट के अंदर क्या हो जाता है, वेटलेसनेस की वजह से दोनों जो स्ट्रिंग है वो स्ट्रेट हो जाएंगे और फिर इन दोनों के बीच का जो सेपरेशन है वो टू एल हो जाएगा। ठीक है, समझ आ गया होगा। बहुत लीनियर सिंपल क्वेश्चंस थे, लेकिन हमें आगे बढ़ने के लिए शुरुआत पहली स्टेप यानी पहली स्टेप से करना है। हम वो सबसे ऊंची वाली स्टेप भी पहुंचेंगे धीरे धीरे। ठीक, स्टूडेंट अगला example है जिसमें देखिए two identical small balls each with a charge Q and mass M are attached to two strings of equal length from a common point. Find angle made by each string from vertical. बहुत इंपॉर्टेंट एनालिसिस है ये। देखिए इसमें जो आपको दे रखा है वो ये दिया है कि दो charge बॉल हैं और दो डोरियों से जो बराबर लेंथ की उनसे टंगा हुआ है, ठीक है। और अब देखिए इनके ये वाला थीटा अगर है वर्टिकल से तो ये भी थीटा होगा, दोनों अगर मास बराबर हैं तो बॉल्स के, तो ये एंगल हमें थीटा निकालना है। ओके, तो देखिए इसका फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं आप। इनके वेट लगाइए पहले नीचे, दोनों आइडेंटिकल है तो दोनों के वेट लगा दीजिए अपने अपने, और then electrostatic force between them repulsion का होगा, ये एफ ई हो गया, दिस इज, जिसे हम Coulomb's Law से निकालेंगे। सपोज करो ये सेपरेशन है एक्स, ठीक, और tension in the string T, इसमें भी सेम रहेगा, इसमें भी सेम, अगर ये दोनों मास बराबर है और ये एंगल थीटा तो ये भी थीटा होगा, और दोनों रेस्ट में आ जाएंगे तो किसी एक का हम एनालिसिस कर सकते हैं थीटा निकालने के लिए, ठीक है बेटा। तो अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ से पहले तो रिलेट कर लेते हैं, ये भी लेंथ एल है, ये भी लेंथ एल है, ये यहाँ से आता है एक्स बाई टू हो जाएगा, ये वाली वैल्यू एक्स बाई टू होगी तो X by two upon L sine theta के बराबर हो जाएगा, जिससे हमें एक्स की वैल्यू निकल आएगी। तो फ्रॉम ज्योमेट्री हमने बेटा हमने क्या किया कि यहाँ से हमने थीटा की वैल्यू निकाल मारी, तो X by two divide by L is equal to sine theta. Theta हमारा अभी भी अननोन है इसमें, बट एक्स की वैल्यू निकल के आ गई two L sine theta. Okay, अब देखिए दोनों charge पार्टिकल ईच कितने का है, charge क्यू का है, तो charge क्यू इस पे, charge क्यू इस पे, Coulomb's Law लगाएंगे और force निकालेंगे, ठीक है। तो force between them by Coulomb's law, ये Coulomb's Law लगाएंगे बेटा, तो यहाँ से हमारा एफ निकल आएगा, ये constant times Q Q divide by X square, X इनके बीच का सेपरेशन है, ठीक है। और जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ये और ये आइडेंटिकल है, तो ये भी रेस्ट में वो भी, तो इसके इक्विलिब्रियम का इक्वेशन आप लिखेंगे। तो इसको मैंने जैसे यहाँ दिखा दिया, देखिए ये आ गया F electrostatic force that is F E, ये जो हमने यहाँ लिया है, वेट इसका नीचे हो गया, टेंशन डोरी में इधर, और ये हमारा एंगल हो गया थीटा, ठीक है। अब आप इस टी को रिजॉल्व करिए इधर, टी साइन थीटा, और टी को रिजॉल्व करो इधर, टी कॉस थीटा। ओके, अब ये क्योंकि इक्विलिब्रियम में है तो नेट force जीरो इसमें एक्स डायरेक्शन में हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में करेंगे, तो हमें मिलेगा ये दिस टी साइन थीटा बराबर एफ, और वर्टिकल डायरेक्शन में ये हमारा बेटा हो जाएगा T F summation in vertical direction also equals to zero, और this minus this is equal to zero, that is F cos theta is equal to M G. Okay, अब डिवाइड कर दीजिए आपस में इनको, तो dividing on dividing this first equation by second, this is first less this is second, तो फर्स्ट को सेकंड से डिवाइड करते ही देखिए हमारा निकल के आगे टेन थीटा लेफ्ट साइड आ जाएगी, इसको इससे डिवाइड करेंगे तो एफ कटेगा, This actually is T cos theta, तो ये टी से टी कट जाएगा और ये हमारा आ जाएगा टेन थीटा बराबर F E upon M G, ठीक। बेटा इसमें एफ ई की वैल्यू ऊपर से रखेंगे, ये वाली, ये वैल्यू है, जब आप यहाँ पे पुट करेंगे तो ये आएगा one upon four pi epsilon naught Q square divide by X square upon M G. Okay, अब देखिए इसमें एक्स की जो वैल्यू है वो यहाँ से रखेंगे और फिर इसको थीटा के लिए सॉल्व कर देंगे, ये आपका रिक्वायर्ड answer आ जाएगा। नॉर्मली जो ऐसे सवालों में न्यूमेरिकल वैल्यू दे रखी होती है और उसे आप निकाल देते हैं। तो देखिए अभी मैंने कुछ बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल्स आपको Coulomb's Law पे बताए हैं, जिससे कि आपका Coulomb's Law का स्टार्टिंग वाला हिस्सा जो है वो समझ आ जाए। अगले हिस्से में हम vector form of Coulomb's law and electric field को डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट अगला example है जिसमें देखिए two identical conducting spheres fix in space attract each other with an electrostatic force of 0.108 newton when separated by 50 centimeter center to center. The spheres are then connected a thin conducting wire. When the wire is removed, the spheres repel each other with an electrostatic force of 0.036 Newton. What are the initial charges on them? Student देखिए, एक तो ये बात समझ लीजिए, पहले इनके बीच में attraction था, इसका मतलब है इनमें अपोजिट charge थे, एक पे प्लस तो एक पे माइनस होगा। और बाद में इनको जब हम वायर से जोड़ेंगे और वायर को हटा लेंगे तो इनमें जो है ये force आ जाता है। तो एक तो ये समझना है आपको, attraction के force को नेगेटिव रखना है। तो जब हम Coulomb's Law लगाएंगे तो ये करना बच्चों, यूजिंग Coulomb's Law बच्चों, F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटे आर स्क्वायर, ठीक है। इनके इनिशियल charge हमने मान लिए Q one and Q two. जब ये सेपरेशन 50 सेंटीमीटर था इनके बीच का, सेंटर टू सेंटर 50 सेंटीमीटर, तो force लग रहा था attraction का 0.108, ठीक है स्टूडेंट। तो हमने जैसा कि मान रखा है इस पे, ये कहीं ये निकल के आएगा कि इस पर charge पॉजिटिव है और किस पर नेगेटिव है। तो हमने attraction को रख दिया बेटा माइनस, क्योंकि अपोजिट charge होने पर प्रोडक्ट नेगेटिव आ जाएगा। 0.108 is equal to nine into ten is to power nine. इनको ऐसे रखें क्योंकि अननोन है ये वैल्यू अभी, और ये 50 सेंटीमीटर को हमने मीटर में बदल के यहाँ रख दिया, पहला इक्वेशन बन गया, ठीक। जब इनको हम वायर से जोड़ देंगे, मेटल वायर से जोड़ेंगे, तो ये स्थिति ऐसे होगी कुछ, the situation will be looks like, ये दोनों को हमने मेटल्स वायर से जोड़ दिया, तो चार्जेस जो है वो, क्योंकि दोनों आइडेंटिकल है, charge जो है हायर से लोअर पोटेंशियल, जिस पे ज़्यादा था उससे कम पे जाएगा जब तक कि दोनों के charge बराबर नहीं हो जाते। मीन्स इस पे आधा आ जाएगा दोनों का और इस पे भी आधा आ जाएगा, Q one plus Q two by two.
और सेपरेशन इनके बीच में उतना ही 50 सेंटीमीटर, ठीक है। तो एक पॉइंट ये ध्यान रखेंगे स्टूडेंट, जब दोनों जो है टच कर दिए जाएँ और आइडेंटिकल हैं तो किसी एक पे जो charge आता है दोनों का सम डिवाइड बाई टू, आधा इस पे हो जाता है और आधा इस पे हो जाता है। इस पॉइंट को आप और डिटेल में आप अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर से हमने यूज किया Coulomb's law, that is अब जो force है वो 0.036, ठीक है। तो 0 पॉइंट, ये रिपल्सन का force है इस time, is equal to nine into ten is to power nine Q one plus Q two by two का होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों पर बराबर है, क्यू वन और क्यू टू मीन्स दोनों चार्जेस जो बराबर हो गए, डिवाइडेड बाई दिस स्क्वायर। हमारे इसमें दो इक्वेशन बन गए, ऊपर वाला और नीचे वाला, दो ही हमारे पास अननोन है। आप दोनों को सॉल्व करिए, ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, वो आपकी चॉइस है किस तरह से आप सॉल्व करेंगे, मुझे पूरा भरोसा आप कर पाएँगे। तो क्यू वन निकालेंगे तो ये आएगा one into ten is to power six coulomb and minus six, and Q two निकल के आएगा बेटा minus three into ten is to minus six coulomb. Okay, चलते हैं अगले example पे। अगले पार्ट में स्टूडेंट्स हम देखिए equivalent distance of dielectric medium into air निकालेंगे। इसका मतलब ये है, मान लीजिए अगर दो charge पार्टिकल किसी डाइलेक्ट्रिक मीडियम में रखे हुए हैं आर डिस्टेंस पे, ये पूरी तरह ये डाइलेक्ट्रिक इसके बीच में है, इसका dielectric constant के के बराबर है, जो हम पहले बता चुके हैं आपको। अब अगर मान लीजिए इस डाइलेक्ट्रिक को हटा दें और डिस्टेंस को बढ़ा दें, तो ये कितना डिस्टेंस होना चाहिए कि force सेम आए। तो आप इस बात को समझ लीजिए। देखिए जब हम डाइलेक्ट्रिक के साथ force निकालते हैं, force बिटवीन द पार्टिकल्स, जब डाइलेक्ट्रिक होता है तो force बनता है मीडियम की प्रेजेंस में इतना one upon four pi epsilon naught K, ये dielectric constant आ गया यहाँ पे, and product of the charges this, ठीक। अब देखिए जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे के आने से के की वैल्यू हमेशा एक से ज़्यादा है, तो ये वैल्यू force की जो है मीडियम की प्रेजेंस से घट जाती है। अब हम ये करें कि इस डाइलेक्ट्रिक मीडियम को तो हटा देते हैं, हटा देते हैं और इस डिस्टेंस को बढ़ा देते हैं। मान लीजिए आर डैश कर दिया हमने, यहाँ से यहाँ तक स्टूडेंट हमने आर डैश कर दिया और मीडियम को रिमूव कर दिया, इसको हाँ केवल एयर बन गई यहाँ पे, जिसका के की वैल्यू वन होती है करीब। तो ये charge पार्टिकल हमारे आर डैश डिस्टेंस पर रख गए। अब ये कितनी हो आर डैश के force दोनों के बीच में भी बराबर आए। तो now without dielectric dielectric the force in air, that means ये वैक्यूम में ये बराबर हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर डैश स्क्वायर। ठीक है बेटा, अब देखिए ये force और ये अगर दोनों बराबर कर दिए जाएं, ये दोनों हम बराबर कर देते हैं तो क्या मिलने वाला है, देखिए इसको इसके बराबर रखिए तो one upon four pi epsilon naught K Q one Q two बटा R square is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर डैश स्क्वायर। यहाँ से कटेगा बेटा, ये कट जाएंगे और बचेगा क्या बेटा, R dash is equal to, ये देखिए बचा यहाँ, लेकिन के के साथ रूट के आर। Very interesting. इसका मतलब ये हुआ कि अगर दो charge पार्टिकल डाइलेक्ट्रिक की प्रेजेंस में आर दूरी पर रखे हैं तो डाइलेक्ट्रिक को हटा के आर डैश पे एयर में रख दिया जाए, और अगर आर डैश की वैल्यू इतनी होगी तो ये force जो है बराबर आएंगे दोनों। तो हम आगे जब भी एनालिसिस होंगे स्टूडेंट, हम क्या करेंगे, इस तरह के केसेस में डाइलेक्ट्रिक को हटा दिया करेंगे, के को रिमूव करेंगे और डिस्टेंस को आर की जगह आर डैश कर लिया करेंगे। जैसे देखिए, अब मान लीजिए आपको इस तरह की सिचुएशन दे रखी है कि डाइलेक्ट्रिक जो केवल कुछ हिस्से में, सपोज करिए the dielectric in some part of the medium between the charges, ये क्यू वन क्यू टू हो गया और इतने हिस्से में केवल डाइलेक्ट्रिक भरा हुआ है, ये वाला यहां तक हो सकता है, ये टी थिकनेस हो गई, ये पूरा सेपरेशन इनके बीच का आर है, ये dielectric constant के है इसमें। ठीक, अब मान लीजिए इनके बीच में force निकालना हमें, means force on the charge particle निकालना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस सिस्टम को पहले हम पूरी तरह से एयर में बदल लेंगे, मतलब इस हिस्से को घटाएं पहले तो एयर आर माइनस टी में होगी, तो पहले मैं इतना हिस्सा निकाल देता हूं और एयर एयर का बना देता हूं, ये क्यू टू यहां पे है और आर माइनस टी ये हो गया। ठीक है, तो ये एयर वाला हिस्सा दिस और दिस था मिला के, मीन्स are में से टी घटा के ये वाला हिस्सा, यहां भी एयर और यहां भी एयर, बात ठीक है, ओके, ये मैंने अलग निकाल दिया एयर वाला हिस्सा। अब ये जो हिस्सा है ये टी थिकनेस वाला, ये डाइलेक्ट्रिक के साथ है, इसकी वैल्यू जो है कितनी हो जाएगी अगर डाइलेक्ट्रिक को हटा दिया जाए, और ठीक है स्टूडेंट, डाइलेक्ट्रिक को हटा दिया और डिस्टेंस को बढ़ा दिया जाए, तो जैसे आपने पहले केस में निकाला ये रूट के टाइम्स हो जाएगी टी के, टी अगर डिस्टेंस है तो ये कितनी होगी रूट के टाइम्स, और charge पार्टिकल हमारा यहाँ आ गया। अब सीधा मतलब ये हो गया कि एयर का डिस्टेंस पहले इतना तो था, इसके अलावा जो डाइलेक्ट्रिक वाली जो डिस्टेंस थी ये वाली, उसको हमने एयर में बदल के रूट के टी कर दिया, तो कुल मिला के जो डिस्टेंस हुई वो प्लस हो गई, और यहाँ से यहाँ तक आपका ये डिस्टेंस बन गया, यहाँ से यहाँ तक का।
ठीक है बेटा, तो अब आगे से अब इनके बीच में force निकालना है, तो सीधे आप क्या करेंगे, force बिटवीन देम बराबर एक कांस्टेंट प्रोडक्ट लगाएंगे Q one Q two divided by this distance, that is R minus T plus, इसको मैंने इधर रख दिया और इसको यहां लिख दिया रूट के टी का होल स्क्वायर। ये हमारा फॉर्मूला ऐसे सवालों के लिए बन गया जिसमें डाइलेक्ट्रिक पूरी तरह से नहीं भरा हुआ है। बात समझ आ गई? आगे देखिए, हम इसी फॉर्मूले बेस एक example ले रहे हैं। स्टूडेंट नेक्स्ट example हमारा, इसमें the force between two point charges placed at a separation R is F. Find the force between the same charges if the half of the space between them is filled with a dielectric of dielectric constant 4. तो स्टूडेंट देखिए, इसमें डाइलेक्ट्रिक जो है पूरे स्पेस में नहीं रखा हुआ, तो जिस सिचुएशन हमें दे रखी है वो इस तरह की है कि यहाँ से यहाँ तक अगर सेपरेशन आर है, चार्जेस इस तरह से रखे हुए हैं, तो इनके बीच का जो force है वो एफ दे रखा है। तो Coulomb's Law लगाएंगे हम, तो एफ इज इक्वल टू एक कांस्टेंट Q one Q two बटे आर स्क्वायर। ये हमारे इक्वेशन फर्स्ट बन गया। ठीक, अब देखिए इनके बीच का आधा स्पेस, तो ये चार्जेस यहां से यहां तक, इस आधे स्पेस में स्टूडेंट हमने कहीं भी आधा लगा सकते हैं, नो problem, यहां से यहां तक dielectric constant force से भर दिया गया, तो आर बाई टू ये हो गया, आर बाई टू ये बचा। अब इनके बीच में force क्या होगा, जैसा मैंने आपको बताया था, ये जो इक्विवेलेंट डिस्टेंस है वो बनेगी यहां से यहां तक R minus T, R minus T का मतलब this R minus T plus root K T. तो स्टूडेंट ये हमारी आर माइनस टी, क्योंकि आर बाई टू ये हो गया टी की वैल्यू, और ये बच गई हमारी R by two plus K की वैल्यू फोर रखी है यहाँ पे जैसा आप दे रखी है, और ये आर बाई टू। तो स्टूडेंट ये हो गई R by two plus this is root four को टू हो गया, टू से टू कट गया आर, और ये डिस्टेंस आ गई बेटा थ्री आर बाई टू। ओके, तो ये charge पार्टिकल अब हमने रख दिए यहाँ पे बेटा इतना डिस्टेंस पे, ये डिस्टेंस हमारी ये बनी, ये इतनी निकल के आ गई। अब जो force आएगा अगेन यूजिंग Coulomb's Law, एक कांस्टेंट Q1 Q2 बटा दिस डिस्टेंस स्क्वायर, देखिए सीधे सीधे आप लगा दिए थ्री आर बाई टू का होल स्क्वायर। तो बच्चों ये निकल के आ गया, ये ऊपर चला जाएगा, ये नीचे आ गया, तो फोर बाई नाइन, एक कांस्टेंट आ गया बेटा निकल के क्यू वन क्यू टू बटा आर स्क्वायर। ठीक, और आप इसमें फर्स्ट इक्वेशन से देखिए ये जो वैल्यू है, ये वाली वैल्यू, इसकी जगह एफ रख दीजिए, तो इसकी जगह हम एफ रखेंगे तो एफ डैश जो आपका निकल के आएगा वो four by nine into F. Okay, तो जब डाइलेक्ट्रिक आप हाफ भर देंगे तो इनका फोर जो घट के हो जाएगा फोर एफ बटा नाइन। ठीक है स्टूडेंट, स्टूडेंट नेक्स्ट example है, two point charges are three metre apart and their combined charges twenty microcoulomb.
If the force between them is 0.075 newton, what are the charges? बहुत सीधा सवाल है, बट इस तरह के बेसिक क्वेश्चंस आपको आना चाहिए। तो देखिए हमने क्या किया कि चार्जेस को मान लिया Q1 and Q2, ठीक है, और तीन मीटर सेपरेशन जो है आर, थ्री मीटर सेपरेशन पर रख दिया हमने, ये Q1 और Q2। पहली जो वे-, आ, जो आपको दे रखी है टोटल मीन्स कंबाइंड charge यहाँ पे वो 20 माइक्रोकूलम। तो पहली कंडीशन के accordingly Q1 plus Q2 बराबर आ गया 20 माइक्रोकूलम, ठीक है स्टूडेंट, ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन बन गया। सेकेंड इक्वेशन, इनके बीच में जो force है वो 0.075 न्यूटन है। तो using Newton's sorry Coulomb's law, F is equal to a constant, that is यहाँ पे पुट करेंगे Q1 Q2 बटा R square. Okay, you put this value F 0.075, 9 into ten raised to power 9, Q1 Q2 बटा 3 स्क्वायर। दूसरा इक्वेशन स्टूडेंट हमारा यहाँ से आएगा, तो ऊपर से तो हमारी Q1 plus Q2 दे रखा है, इससे हम क्या करेंगे Q1 Q2 का प्रोडक्ट निकाल लेंगे। ठीक है स्टूडेंट, कैलकुलेशन आप खुद से करेंगे, मैं आपको हिंट दे देता हूँ। तो उसके बाद क्या करेंगे आप, Q1 ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, Q1 minus Q2 का whole square is equal to Q1 plus Q2 का whole square minus four Q one Q two, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे आप, क्योंकि Q1 plus Q2 पता है और Q1 Q2 पता है, तो Q1 minus Q2 की वैल्यू आप यहाँ से निकाल लेंगे। ठीक है बच्चों, दो इक्वेशन आपके बन जाएंगे, एक ये बन गया और एक आपका बन जाएगा दूसरा ये, एक बार जोड़ देना एक बार घटा देना। तो जब आप सॉल्व करेंगे तो Q1 बराबर आएगा five, five microcoulomb and Q2 जो निकल के आएगा वो 15 माइक्रोकूलम। ओके, ठीक है। अच्छा, अब देखिए अगला question है जिसमें आपको two equally charge identical metal spheres A and B repel each other with a force 2 into 10 to the power minus Newton. Another identical uncharged sphere C is touched to A and then placed at the midpoint between A and B. What is the net electric force on C? ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए बहुत सीधा सीधा ये भी, लेकिन ये बेसिक question बेटा आना चाहिए पहले, इसी से हम जो है पहले स्टेप से ऊपर वाले स्टेप पे जाएंगे। ठीक, तो हमने Coulomb's Law लगाया पहले, ये A है, ये B है और इनके बीच का सेपरेशन R। ठीक है, तो force बिटवीन देम एक कांस्टेंट लगाओ बच्चों यहाँ पे जो एज यूजुअल रहता है S H and Q, Q दोनों आइडेंटिकल charge है, इस पर Q रख दिया और यहाँ भी Q रख दिया हमने। ठीक है, डिवाइड बाई आर स्क्वायर। ठीक, अब देखिए क्या करना है, एक C को लेके आ रहे हैं हम यहाँ पे और इसको टच करेंगे, C भी इसी के आइडेंटिकल है, तो इस पे charge है, ये अनचार्ज है, तो टोटल जो charge होगा केवल क्यू होगा सिस्टम के ऊपर, आधा इस पर रह जाएगा, आधा इस पर रह जाएगा। तो जब टच करके इनको हटाएंगे तो ये स्थिति हो जाएगी और फिर सी को इनके बीच में रख देंगे। तो क्या करना है बच्चों, हम ये करेंगे, ठीक है बेटा। तो देखिए आपकी जो वैल्यू आएगी यहाँ पे, अब हमने क्या किया यहाँ पे, ये ए, ये बी और सी बीच में रख दिया है। अब आपका ये आर बाई टू हो गया, आर बाई टू हो गया, और ये charge क्यू बाई टू क्यू आधा आधा इन पे हो गया, और ये एज सच रहेगा charge. ओके, अब क्या होना है, सी पे force निकालना आपको नेट, तो ये इसको इधर रिपेल करेगा, ठीक है। ये एफ वन आ गया मान लीजिए, तो एफ वन की वैल्यू आ जाएगी स्टूडेंट निकल के, एफ वन बराबर this constant this into this दोनों Q by two into Q by two divided by square of the distance. Okay, ये हमारा एफ वन आ गया निकल के इधर, और ये वैल्यू देखिए कैलकुलेट करने पे आ गई हमारी one upon four pi epsilon naught, two और टू नीचे और नीचे भी ये टू का स्क्वायर हो जाएगा, तो again this found to be same, और ये वैल्यू जितनी ये है वो एफ के बराबर हो गई, ठीक। And now force that B exert on C, this is let F two. तो एफ टू जब निकालेंगे आप तो एफ टू बराबर होगा एक कांस्टेंट इन चार्जेस के प्रोडक्ट, इसका और इसका, इनके बीच का सेपरेशन हमें पता है, ठीक है। तो हमने क्या किया, Q by two into Q divided by R by two का स्क्वायर। तो इसे जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए ये आ गया two times one upon four pi epsilon naught Q square बटे R square, that means two F, because this is what, this is F from here, so you put here this is equal to two F. इसका मतलब ये हुआ कि जब आप टच करके सी को यहाँ रखते हैं तो ये वाला जो स्पेयर है इस पे इधर force लगाता है एफ वन, जिसकी वैल्यू उतनी होती है, और बी इस पे टू एफ लगा देता है इधर, तो net force on C, force on C this is equal to that is two F on this side and F on this side, this simply is F. तो ये हमारे स्टूडेंट answer आ गया, और ये वैल्यू हमें दे रखी है कितनी, two into ten is minus five newton. So this will equals to two into ten is minus nine five newton towards left. Okay, स्टूडेंट, इससे पिछले हिस्से में हमने Coulomb's Law पढ़ा था स्केलर फॉर्म में। स्केलर फॉर्म में जब हम, हम यूज करते हैं तो चार्जेस को नॉर्मली बगैर साइन के रखते हैं। तो Coulomb's Law जो है हमें मैग्नीट्यूड ऑफ force निकाल के देता है वहाँ पे, लेकिन हमेशा जो है ऐसा नहीं होता कि चार्जेस जो हैं वो एक ही लाइन पे रखे हों या सीधे सीधे उनके बीच का डिस्टेंस दे रखा हो। अगर मान लीजिए हमें इनके वेक्टर फॉर्म दे रखे हैं, मीन्स, अ, चार्जेस की पोजीशन दे रखी है, तो उसके लिए हमें Coulomb's Law को वेक्टर फॉर्म में बदलने की पहले ज़रूरत पड़ेगी। तो हमने मान लीजिए सबसे पहले देखिए हम शुरुआत यहीं से बेसिक से करते हैं। दो चार्ज पार्टिकल हैं Q one and Q two, इनके बीच का सेपरेशन आर है, ठीक। अब मान लीजिए force हमें निकालना है टू पर वन की वजह से, we have to find the force on two by one, ऐसे हम वन पर टू की वजह से कर सकते हैं। और एक चीज़ ध्यान रखना, जब हम टू वन निकालेंगे तो हमारा यूनिट वेक्टर इधर से शुरू करना है, दैट इज आर वन से टू, ये कैप लगा देंगे यूनिट वेक्टर की, ठीक है। तो force between them F is equal to एक constant one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर, ये तो होगी वैल्यू जैसे हम स्केलर फॉर्म में करते थे। लेकिन अब यहाँ पे क्योंकि डायरेक्शन भी चाहिए हमें इसकी, तो एफ टू वन टू पर वन की वजह से ऐसे वेक्टर लगाएंगे। फिर से एक बार देखिए, टू पर वन की वजह से, तो यहाँ हमें करना ये हो गया वन टू तो सेपरेशन हो गया, सफिक्स लगा दिया आसानी के लिए वन से टू का। और ये जो डायरेक्शन है इस force की, ये वाली, वो आएगी इस यूनिट वेक्टर से, तो हमने ये लगा दिया कैप वन टू, ठीक है स्टूडेंट्स। और ऐसे भी कर सकते हैं हम, जो यूनिट वेक्टर है हमारा, यूनिट वेक्टर जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो उससे मैग्नीट्यूड तो सेम रहता है, केवल डायरेक्शन मिलती है। इस यूनिट वेक्टर को हम ये लिख सकते हैं कि R one two vector divide by इसका मॉड, ठीक है। तो अब ये हमारा बन गया एफ वन टू या टू वन जो हमारा यहाँ निकल के आ रहा है इज इक्वल टू एक कांस्टेंट Q one Q two, और इस आर वन टू की जगह बेटा हमने लिख दिया R one two divide by R one two and divide by R one two का स्क्वायर, ये सच रहा यहाँ पे, और इसकी जगह पे हमने ये वैल्यू रख दी यहाँ से, ओके। अब देखिए कितना बन गया ये, एक पावर ये, दो पावर ये, तो टोटल मिला के जो एफ बन के आ गया वो आ गया one upon four pi epsilon naught Q one Q two R, this is one two here divide by R one two का cube, this is the force on two by one in vector form आ गया, ठीक है स्टूडेंट। लेकिन इसमें भी देखिए कई बार जो हमें ये डिस्टेंस सीधे सीधे ये ना देके हमें पोजीशन वेक्टर दे रखे होते हैं, तो अगर हमें इसे पोजीशन वेक्टर के टर्म में लिखना हो, जैसे मान लीजिए अब मान लीजिए charge पार्टिकल जो Q1 है उसका पोजीशन जो है वो R1 से जाना जाता है और दूसरा पार्टिकल जो Q2 है वो R2 से जाना जाता है। अब हमें देखिए force निकालना है, तो इस 2 पर 1 की वजह से हम पहले फॉर्मूला बना चुके हैं, लेकिन इस कॉन्फ़िगरेशन में आपकी ये सिचुएशन आएगी और ये हो जाएगा आर वन टू बैक, ओके, इधर से इधर, ठीक। अब देखिए हमने करना क्या है, इस आर वन टू को यहां से लॉ ऑफ ट्रायंगल लगाइए, जिसमें this side plus this side बराबर आर टू के बराबर आ जाएगी। तो अब हमें R two, R one two की वैल्यू जानने के लिए using the relation law of triangle वाला R one plus R one two is equal to R two. Okay, now you solve it for R one two, this will be R two minus R one, ठीक। और इसका अगर मैं मॉड निकालता हूं आर वन टू, केवल मैग्नीट्यूड चाहिए आर वन टू का, तो यहां पे हमने मॉड निकाल दिया इसका, ठीक है स्टूडेंट्स। बस अब आपका हो गया। इसमें आपको करना है आर वन टू की वैल्यू ये रख दीजिए यहाँ पे, ये वाली वैल्यू इधर और ये वैल्यू यहाँ पे रख दी, तो हमारा ये वेक्टर फॉर्म जो है पोजीशन वेक्टर की फॉर्म में आ गया। One upon four pi epsilon naught Q one Q two R two minus R one divided by R two minus R one mod power three, ये हमारा पोजीशन वेक्टर की फॉर्म में आ गया, ठीक है। अब स्टूडेंट एक चीज देखिए ध्यान रखना है, जब भी आप इस वेक्टर फॉर्म को यूज करें तो charges should be placed with the sign. Q one Q two दोनों प्लस है तो दोनों प्लस रखिए, दोनों माइनस है तो माइनस रखिए, ठीक है। अकॉर्डिंग एक प्लस एक माइनस है तो चार्जेस साइन के साथ रखना है। जो हमारा answer भी आएगा वो आई जे के की फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। तो जब भी आपको आर वन आर टू दे रखे हों इनकी पोजीशन वेक्टर, तो पहले इस वाले टर्म को निकाल लीजिए R two minus R one को, और फिर उसका मॉड निकाल लीजिए और फिर सीधा ये फॉर्मूला लगा दीजिए, जिसमें पहले की तरह one upon four pi epsilon naught को रखना है nine into ten is to power nine newton metre square बटा Coulomb स्क्वायर ये रखना है, ठीक है बेटा। तो स्टूडेंट्स देखिए, आपको टीसी सर की अगर टीचिंग अच्छी लगती है तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। अगर आपको कोई भी शिकायत है तो आप कमेंट बॉक्स में बेटा आप अपना मैसेज डाल दीजिए। ओके।